B.Ed 1st Year 1st Semester Unit-5 Paper number 102। चलिए शुरू करते हैं। पाठचर्या के लक्ष्य निर्देश निर्दिष्ट होते हैं उद्देश्यों से। निम्न में से कौन सा नियमित शिक्षा के अंतर्गत आता है? पाठ्यक्रम। जो स्थितियां हैं वह जो स्थितियां हैं मानव समाज इनके प्रशिक्षण के प्रति न तो एकमत और न शिक्षण के लिए अपनाए जाने वाले साधनों के प्रति ही। यह कथन किसका है? अरस्तु का। पाठ पाठचर्या प्रधान प्रधा, पाठचर्या अध्यापक रूपी कथाकार के हाथ में वह साधन है जिसके माध्यम से वह पदार्थ रूपी शिष्य को अपने कलागृह रूपी स्कूल में अपने आदर्श के अनुसार रूप प्रदान करता है। यह कथन किसका है? कनिंघम। करिकुलम शब्द की उत्पत्ति हुई है लैटिन भाषा से। पाठचर्या पाठचर्या समाज की परंपराओं, पर्यावरण व आदर्शों का प्रतिरूप है। यह कथन किसका है? डंकन फ्रिजेल का। पाठचर्या एक ऐसा क्रम है जो किसी व्यक्ति को किसी स्थान पर पहुंचने के लिए तय करता है। यह कथन किसका है? ब्रूबेकर। निम्न में से किस शिक्षा शास्त्री ने पाठ्यचर्या को मानव जाति के समस्त ज्ञान और अनुभव का सार कहा है? फ्रॉबेल। पाठचर्या में उन्हीं विषयों को स्थान देना चाहिए जो छात्रों के भावी जीवन में काम आ सके। पाठचर्या के संबंध में यह सिद्धांत है उपयोगी उपयोगितावादी सिद्धांत। पाठचर्या के अंतर्गत प्रत्येक विषय को समान महत्व देने का मांग करता है संतुलन का सिद्धांत। पाठचर्या का निर्माण इस प्रकार किया जाना चाहिए कि समयानुसार उसमें परिवर्तन किया जा सके। यह सिद्धांत कहलाता है ल, लचीलेपन का सिद्धांत। पाठ्यक्रम के मनोवैज्ञानिक आधार मनोविज्ञान के वे पक्ष हैं जो अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं तथा पाठ्यक्रम निर्माता के विद्यार्थी के व्यवहार के संबंध में बुद्धिमत्तापूर्ण निर्णय लेने में सहायता करते हैं। यह कथन किसका है? हेरोल्ड टी जॉनसन का। यूजीसी के स्वायत्त स्वायत्तशासी संस्था के रूप में मान्यता प्राप्त हुई संसद के अधिनियम द्वारा। किस वर्ष यूजीसी के एक पूर्ण स्वायत्त संस्था बनाया गया? 1956 को।
यूजीसी के किस प्रकार की संस्था है? सांविधिक। पाठ्यचर्या निर्माण का सहसंबंध सिद्धांत पाठ्यचर्या के संबंध में किसके मध्य सह संबंधों की व्याख्या करता है? विषयों के मध्य। पाठ्यचर्या निर्माण और विकास है। पाठ्यचर्या निर्माण और विकास है। व्यवहारिक प्रक्रिया। किस देश के संबंध में पाठ्यचर्या निर्माण प्रभावित नहीं होता? प्राकृतिक परिवेश से। करिकुलम प्रोसेस नामक पुस्तक लिखी गई व्हीलर द्वारा। व्हीलर द्वारा अपनी पुस्तक करिकुलम प्रोसेस में पाठ्यचर्या विकास की कितनी प्रक्रियाओं को स्वीकार किया किया गया है? पाँच। पाठ्यचर्या विकास प्रक्रिया की प्रथम अवस्था है शैक्षिक आवश्यकताओं का निर्धारण। पाठ्यचर्या विकास प्रक्रिया का अंतिम सोपान है मूल्यांकन। पाठ्यचर्या विकास प्रक्रिया के अंतर्गत विषय वस्तु के गठन के समय स्वीकार नहीं किया जाता है वस्तुनिष्ठता। पाठ्यचर्या विकास के विभिन्न स्तरों में पाया जाता है परस्पर अभेद। पाठ्यचर्या मूल्यांकन होता है गुणात्मक, मात्रात्मक। पाठ्यचर्या निर्माण के मुख्य आधार शामिल नहीं है। जैविक आधार। दर्शन पर पाठ्यचर्या का संगठन जितना आधारित है उतना शिक्षा का कोई अन्य पक्ष नहीं। यह कथन किसका है? रस्क का। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में। किस वर्ष एनसीटीई एनसीटीई को संवैधानिक संस्था का दर्जा मिला था, दिया गया? वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे। एनसीटीई को संवैधानिक दर्जा दिया गया संसद के अधिनियम द्वारा। एनसीटीई द्वारा अपना विधिवत कार्य आरंभ किया गया एक जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे से। पाठ्यचर्या विकास में विश्वविद्यालयों की भूमिका है व्यवहारिक क्रियात्मक।
पाठचर्या के संदर्भ में भौतिक जगत की तुलना में आध्यात्मिक जगत को अधिक महत्व देता है। आदर्शवाद। पाठ्यचर्या के संबंध में अध्यात्म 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 जगत की तुलना में भौतिक जगत को अधिक महत्व देता है। प्रकृतिवाद। शिक्षा के लक्ष्य शिक्षा के लक्ष्य देश काल और परिस्थितियों के अनुसार बदलते रहते हैं, यह अवधारणा है। प्रयोजनवाद। पाठचर्या का चयन छात्र स्वयं अपनी आवश्यकता, योग्यता एवं जीवन की परिस्थितियों के अनुकूल करता है, वह धारणा है यह धारणा है अस्तित्ववाद। पाठचर्या का चयन छात्र स्वयं अपनी आवश्यकता, योग्यता एवं जीवन की परिस्थितियों के अनुकूल करता है, यह धारणा है अस्तित्ववाद। कारण परिणाम कारण परिणाम के वैज्ञानिक नियम को सर्वव्यापी और सर्वमान्य मानता है यथार्थवाद। व्यक्तित्ववाद से संबंधित है रूसो। समाजशास्त्र के जन्मदाता हैं अगस्त काम्टे। अगस्त काम्टे किस देश से संबंधित हैं? फ्रांस। सामाजिक सांस्कृतिक संरचना के संदर्भ में किसका कथन है कि प्रत्येक समाज में कुछ न कुछ मात्रा में असंतुलन सदैव बना रहता है? ग्रीन। समाज के पुनर्निर्माण में अनेक कारणों से बदलाव होते रहते हैं और होते रहेंगे, यह कथन किसका है? लुम लुम्बले। करिकुलम प्लानिंग नामक पुस्तक के रचयिता एडवर्ड क्रग। मनोवैज्ञानिक दृष्टि से पाठ्यक्रम निर्माण के प्रमुख निर्धारकों में शामिल नहीं है। नैतिकता। पाठ्यक्रम निर्माण में विकास के सिद्धांत को किसने प्रमुखता प्रदान की? पेस्टालॉजी। शिक्षा के क्षेत्र में मनोवैज्ञानिक तत्वों को क्रियात्मक रूप देने का श्रेय किसे दिया जाता है? पेस्टालॉजी। उन्नीसवीं शताब्दी में रूसो के व्यक्तित्ववाद की प्रतिक्रिया स्वरूप किस प्रवृत्ति का जन्म हुआ? सामाजिकवाद। निम्नलिखित में कौन सा एक हस्तक्षेप मॉडल की विशेषता है? वह सार्वभौमिक अनुसंधान पर आधारित। हस्तक्षेप मॉडल के अंतर्गत किसको समस्याओं के समाधान का फ्रेमवर्क माना जाता है? अध्यापकों को।
हस्तक्षेप मॉडल सहयोग करता है रणनीति विकास करने में, समझ को विकसित करने में, स्वयं प्रश्न करने में। ये सभी। हस्तक्षेप मॉडल के अंतर्गत रणनीति में होने वाले परिवर्तन वांछित एवं अस्थायी होते हैं। पाठ्यक्रम नियोजन के समाजशास्त्रीय आधार में शामिल की शामिल किया जाता है। परिवार, धार्मिक संगठन, दबाव समूह, मनोविज्ञान। यूजीसी का गठन किस वर्ष हुआ था? यूजीसी वर्ष उन्नीस सौ तिरपन। ये गलत है, डाउट छप्पन होना चाहिए, देख लीजिएगा इसे। पाठ्यक्रम द्वारा पूर्ति होती है शिक्षा के उद्देश्यों की। लैटिन भाषा में करिकुलम का अर्थ है दौड़ का मैदान। किस विद्वान के पाठ्यचर्या को गतियुक्त वातावरण कहा है? कैसवेल। पाठ्यचर्या समाज में कलात्मक ढंग से परस्पर रहने के लिए बच्चों के प्रशिक्षण का शिक्षकों के पास एक साधन है। ड्यूवी। पाठ्यचर्या विकास से संबंधित निर्माण प्रक्रिया को अपनाने से पूर्व सर्वप्रथम ध्यान देना चाहिए उद्देश्यों पर। पाठ्यचर्या विकास प्रक्रिया की अवस्थाओं का सही क्रम है एक दो तीन। शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारण, विषय वस्तु का गठन, पाठ्यचर्या का मूल्यांकन होगा। पाठ्यचर्या की विषय वस्तु का गठन किया जाता है मूर्त से अमूर्त की ओर। पाठ्यचर्या निर्माण के दार्शनिक आधारों के अंतर्गत किस अधिक महत्व दिया जाता है? मूल्यों को। पाठ्यचर्या के समाजशास्त्रीय आधार के अनुसार बालक की अनौपचारिक शिक्षा का प्रारंभ होता है परिवार से। पाठ्यचर्या के सामाजिक आधारों के अंतर्गत वैज्ञानिक एवं औद्योगिक क्रांति के बाद शिक्षा के क्षेत्र में भूमिका कुछ कम हो गई है धर्म की। मनोविज्ञान का उद्देश्य है छात्रों के व्यवहार का अध्ययन, शिक्षा के द्वारा छात्रों के व्यवहार को परिमार्जित करना। सी I P P model किस प्रकार का प्रतिरूप माना जाता है? समकालीन रूप। सी I P P को अन्य किस नाम से जाना जाता है?
Stuff Stufflebeam model Stufflebeam model. C I P P model के अंतर्गत कार्यक्रम का किया जाता है मूल्यांकन। सी I P P में कौन एक तत्व शामिल नहीं है? प्रतिस्फूर्ति। संदर्भ शामिल है, प्रदान भी है, प्रक्रिया भी। प्रदान मूल्यांकन का तात्पर्य है कैसे जानना चाहिए। पाठचर्या अभिकल्पन का मॉडल सिद्धांत किसके प्रति समर्पित है? पाठ्यक्रम की जांच और आकार के प्रति। पाठ्यक्रम अभिकल्प अभिकल्प सिद्धांत किससे संबंधित है? ऐतिहासिक विश्लेषण। पाठ्यक्रम अभिकल्प को मुख्य रूप से किस नाम से जाना जाता है? पाठ्यक्रम गाइड। पाठचर्या का प्रयोग किन क्षेत्रों में प्रभावी माना जाता है? औपचारिक क्षेत्र में, औपचारिक शिक्षा में। पाठचर्या के निर्माण में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है? अध्यापकों की। सार्वभौमिक पाठ्यक्रम इकाइयों में किसे शामिल नहीं किया जाता? कक्षा का वातावरण। परंपरागत मॉडल को सर्वश्रेष्ठ सर्वप्रथम किसने विकसित किया था? रॉल्फ टायलर। परंपरागत मॉडल प्रक्रिया में किन उद्देश्यों को पूरा किया जाता है? पाठ्यक्रम की रूपरेखा। पारंपरिक पाठ्यक्रम डिजाइन प्रक्रिया में किसे शामिल नहीं किया जाता है? पाठ्यक्रम की विषय वस्तु। टायलर के अनुसार पाठ्यक्रम प्रक्रिया है प्रगतिशील। पारंपरिक पाठ्यक्रम मॉडल में शिक्षा की भूमिका किस प्रकार की होती है? निर्देशात्मक। पारंपरिक पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम निम्नलिखित में से किस एक में एक में समान नहीं होता? आकलन। पारंपरिक पाठ्यक्रम में प्रारंभिक योजना प्रक्रिया मुख्य रूप से किस पर केंद्रित है? छात्र केंद्रित। पाठ्यक्रम का प्रारंभिक चरण मुख्य रूप से किस पर आधारित है? डाटा संग्रह पर। पाठ्यक्रम मॉडल का स्वरूप कैसा होता है? परिवर्तनशील। निम्नलिखित में कौन एक पाठ्य पाठ्यचर्या मॉडल का प्रतिरूप नहीं है? कक्षा केंद्रित मॉडल। पाठ्यचर्या का विषय केंद्रित मॉडल का मुख्य रूप से किस पर आधारित है? विषय पे। किस पे आधारित है? विषय पे।
विषय केंद्रित पाठ्यक्रम मॉडल किस देश में मुख्य रूप से प्रचलित है? फिलीपींस। विषय केंद्रित मॉडल में अधिगम का स्वरूप किस प्रकार का होता है? सीमित। विषय केंद्रित मॉडल में कौन सा एक सीमाओं की विशेषता नहीं है? मनोवैज्ञानिक विकास। शैक्षिक आधारित पाठ्यक्रम मॉडल में कौन एक उद्देश्य शामिल नहीं है? पाठ्यक्रमों का गुणात्मक सुधार, ये शामिल नहीं है। शैक्षिक आधारित पाठ्यक्रम मॉडल किस योजना पर क्रियान्वित किया जाता है? शैक्षणिक योजना। शैक्षिक आधारित मॉडल पाठ्यक्रम मॉडल निर्माण में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है? अध्यापक की। शैक्षिक उद्देश्यों को उद्देश्यों के निर्धारण में किसे प्रथम सोपान माना जाता है? पाठ्यक्रम को। पाठ्यक्रम में केवल रचनात्मक एवं अनुदेशन एक निर्देश नहीं होता, बल्कि विशिष्टीकरण में भी मुख्य सहायक होता है, यह कथन है बी एस ब्लूम का। सक्षमता आधारित मॉडल किसकी कसौटी की भूमिका के आकलन पर आधारित है? कक्षा की। पाठ्यक्रम का निर्माण किस प्रकार की योग्यताओं के अनुसार किया जाता है? इन सभी के अनुसार, रुचियों के अनुसार, क्षमताओं के अनुसार, आवश्यकताओं के अनुसार। करिकुलम के अंतर्गत केनिथ रिचमंड के अनुसार कौन कौन से विषय विद्यमान रहते हैं? कार्यों की योजना संबंधित अध्ययन, कोर्स संबंधित, साधारण विद्यालयों के विषय में उपरोक्त सभी। शिक्षा बेरोजगारी के विरुद्ध एक प्रकार का बीमा होना चाहिए, महात्मा गांधी के अनुसार। मूल पाठ्यक्रम का आधार क्या होता है? छात्रों की रुचि, छात्रों की योग्यता, छात्रों की आवश्यकताएं, सभी। व्यावसायिक शिक्षा पर बने राष्ट्रीय कार्यकारिणी समूह के अध्यक्ष कौन थे? जी एस कोठारी। हंटर आयोग का गठन कब हुआ था? अठारह सौ बयासी में। पाठ्यक्रम निर्माण प्रक्रिया की कितनी अवस्थाएँ होती हैं? पाँच। किस भाषा नीति में पाठ्यक्रम को स्थान दिया गया है? उन्नीस सौ अड़सठ।
भारतीय शिक्षा आयोग जिसका प्रसिद्ध नाम हंटर कमीशन था, जिसने माध्यमिक स्कूलों में असली विषयों की सिफारिश की। विषय के विशिष्ट क्षेत्रों से संबंधित पाठ्यक्रम क्या कहलाते हैं? निर्दिष्ट पाठ्यक्रम। कोठारी आयोग की रिपोर्ट का क्या नाम है? शिक्षा और विकास। कोर पाठ्यक्रम के मुख्य विषय कौन कौन से हैं? भाषा व गणित, स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा। पाठ्य सहगामी क्रियाओं के संचालन में कठिनाइयाँ हैं। समय सारणी में कम स्थान, स्थानों का अभाव, शिक्षक की रुचि न होना। उपरोक्त सभी। पाठ्यक्रम छात्रों को किस प्रकार का ज्ञान प्रदान करता है? ज्ञानात्मक संबंधी, सूझबूझ संबंधी, जीवन मूल्य संबंधित, इन सभी प्रकार के। दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा की स्थापना की थी महात्मा गांधी ने। अगर आप महात्मा गांधी जैसे होते तो विद्यार्थियों को क्या सिखाना चाहिए सीखना सिखाना चाहिए? सत्य व अहिंसा का पालन। क्रिया आधारित पाठ्यक्रम की मुख्य विशेषताएँ क्या हैं? बालकों की रुचियों को महत्व दिया जाए, समाज की उपयोगिता के अनुसार उनके सीखने की आदत विकसित होती है, उपयुक्त सभी। मूल पाठ्यक्रम में कितने अनिवार्य विषय पाए जाते हैं? छः। कोई भी भारतीय भाषा क्यों न हो क्यों न हो उसमें अस्सी से अस्सी परसेंट से अधिक शब्द संस्कृत के हैं। किसने प्रातःकालीन सभा को स्कूल की कस्बा सभा के नाम से पुकारा है? प्रोफेसर फ्रेटवेल ने। पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं से लाभ है। उपरोक्त सभी। छात्रों में नागरिक गुणों का विकास होता है, छात्रों में विशेष रुचियों का विकास होता है, छात्रों की मूल प्रवृत्तियों का शोधन तथा परिमार्जन होता है। अक्षमता आधारित मॉडल मुख्य रूप से किस पर आधारित है? छात्र केंद्रित। किस पर आधारित है? छात्र केंद्रित।
क्षमता का आधारित मॉडल किस मुख्य विशेषता क्या है? क्षमता आधारित मॉडल सक्षमता आधारित मॉडल की मुख्य विशेषता है व्यक्तिगत दक्षता के आधार पर छात्रों का मूल्यांकन। सक्षमता आधारित मॉडल किस पर केंद्रित माना जाता है? अधिगम। सक्षमता आधारित मॉडल में निम्नलिखित में से किसका विकास होता है? ज्ञान और कौशल का। शिक्षा की सामाजिक प्रवृत्ति का तात्पर्य है बालकों में सामाजिक गुणों का विकास। फ्रांसीसी दार्शनिक रूसो के व्यक्ति व्यक्तिवाद की प्रक्रिया स्वरूप किसका सृजन हुआ है? सामाजिकतावाद। पाठचर्या के निर्माण में समाज की कौन सी प्रवृत्ति भूमिका निभाती है? सामाजिक दबाव समूह, धार्मिक संगठन, समाज की प्रक्रिया, ये सभी। सामाजिक कार्य मंडल के आधार पर पाठचर्या का विस्तार होना चाहिए। सामाजिक आवश्यकता के अनुसार, व्यक्तिगत आवश्यकता के अनुसार, श अ ब दोनों। सामाजिक कार्य आधारित मॉडल के आधार पर निम्न में से किसे शामिल नहीं किया जा सकता? जनसंख्या, शिक्षा स्थिति, जाति उन्मूलन, ये सभी। सामाजिक कार्य पाठ्यक्रम मॉडल के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन नहीं होता? विज्ञान प्रौद्योगिकी का विस्तार। किसी भी बालक की अनौपचारिक शिक्षा आरंभ होती है परिवार से, अनौपचारिक शिक्षा। वर्तमान में परिवार के परंपरागत कार्यों एवं दायित्वों का स्थानांतरण कहाँ हो गया है? स्कूलों और विश्वविद्यालयों में। स्कूलों और विश्वविद्यालयों में। निम्नलिखित में किसके प्रभाव के कारण शिक्षा के क्षेत्र में धार्मिक संगठनों का प्रभाव कम हुआ है? विज्ञान, प्रौद्योगिकी, औद्योगिकी शांति और ब दोनों। वर्तमान में पाठ्यक्रम नियोजकों के किस कारण से परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है? परिवर्तनशील गति के कारण। व्यक्तित्व आवश्यकताओं को व्यक्तिगत आवश्यकताओं के अनुरूप मॉडल क्रियान्वित करने की ज़िम्मेदारी किसकी होती है? अध्यापक की।
व्यक्तित्व आवश्यकता आधारित मॉडल बनाने का मुख्य कारण क्या है? मनोवैज्ञानिक अंतर के कारण। व्यक्तिगत आवश्यकता आधारित मॉडल किसके लिए बनाए जाते हैं? विशेष छात्र समूह के लिए। व्यक्तिगत आवश्यकता आधारित मॉडल का स्वरूप कैसा होना चाहिए? रचनात्मक। काव्यात्मक एवं कलात्मक अभिरुचि को छोड़कर बालक अन्य अभिरुचियाँ कहाँ से अर्जित करता है? वातावरण से। अभिरुचि आधारित पाठ्यक्रम मॉडल प्रभावी बनाने हेतु निम्नलिखित में से कौन एक महत्वपूर्ण कारक नहीं है? प्रतिपुष्टि। अभिप्रेरणा से प्राणी में किस प्रकार के गुण का विकास होता है? अनुक्रिया। परिणाम आधारित एकीकृत पाठ्यक्रम मॉडल किसके द्वारा विकसित किया गया था? डॉन कोचक, पॉल इगेल। अ ब दोनों। परिणाम आधारित मॉडल निम्न में किस मॉडल के आधार पर कार्य करता है? हिल्डा ताबा मॉडल। किस विद्वान ने परिणाम आधारित मॉडल को क्रियाशील अधिगम माना है? डीवी ने। परिणाम आधारित एकीकृत पाठ्यक्रम मॉडल शैक्षणिक दृष्टिकोण से किसके लिए प्रासंगिक है? छात्र और अध्यापक दोनों के लिए। इस तरह हमारा यूनिट फाइव समाप्त होता है।